नमस्कार आप देख रहे हैं S.E.C.N. News और आई ये बात करते हैं स्वास्त मंत्री से MGM के लिए विशेस फंड जारी करने की मांग किये जाने की जमशेदपूर में My Country Is My Family संगस्था ने कोलहान के सबसे बड़े सरकारी MGM अस्पताल में गरीब मरीजों के समुचित इलाज के लिए विशेस फंड निर्गत करने की मांग उठाई है मांग पत्र में कोलहान के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल MGM में इलाज के लिए पहुचने वाले गरीब लोगों के लिए सरकार की ओर से विशेस फंड निर्गत करने की मांग की गई है इस दोरान संगस्था के अध्यक्ष मुहम्मद शमीम ने कहा कि पूरे जिले के गरीब तपके के लोग सरकार पर भरोसा रखकर MGM अस्पताल इलाज कराने पहुचते हैं लेकिन अस्पताल में अधिकतर बड़े तेस्ट या तवाईयां बाहर से लाने को कहा जाता है गरीब व्यक्ति के पास इतने पैसे नहीं होते कि वे बाहर से टेस्ट करा सके या महंगी दवाईयां खरीद पाए इस से वे अस्पताल के भरोसे ही राज कराते हैं उन्होंने कहा कि ये समस्याद धीरे धीरे बढ़ती जा रही है जिससे मरीज तरस्थ है उन्होंने कहा कि राज सरकार हर दिशा में बहतर काम कर रही है इस कारण उन्हें MGM अस्पताल की वेवस्ता पर भी ध्याम देते हुए अस्पताल को ऐसे मरीजों की चिकित्सा के लिए विशेस फंड की वेवस्ता करनी चाहिए ताकि गरीब मरीजों का भी पूरा इलाज संभब हो सके दिन बर की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ फेस्बुक और यूट्यूब पर साथी हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले झाले